हेलो अस्सलाम वालेकुम। Tapiyay की नई एपिसोड में बहुत बहुत वार्म वेलकम। आज की एपिसोड में हमें जैद ने ज्वाइन किया है। Thank you Zaid for joining us. आज की एपिसोड में हम pakistan vs australia test series जो कि स्टार्ट हो रही है उसको प्रीव्यू करेंगे। pakistan, जैसा कि पता है आपको, ये पिछले तीस साल से australia में कोई भी टेस्ट मैच नहीं जीता। जीतना तो दूर की बात है, pakistan कोई भी मैच वहाँ पे ड्रॉ नहीं कर सका। सो, आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या रीजंस हैं कि क्यों pakistan वहाँ पे अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता, वहाँ पे क्यों pakistan इतना स्ट्रगल करता रहा है, क्या कंडीशंस का मसला है, क्या हमारा स्किल लेवल इतना थोड़ा है या ऑस्ट्रेलियंस इतने डोमिनेंट हैं कि वो हमें कोई साइकोलॉजिकल उनको ऐसा एज है हम पे कि हम उसको बिल्कुल ओवरकम नहीं कर पाते, australia को हरा नहीं पाते। तो जैद, बेसिकली स्टार्ट करते हैं कि क्या आपकी एक्सपेक्टेशंस है इस वाले टूर से pakistan के australia के इस Test Series से?
मेरे एक्सपेक्टेशन तो काफ़ी लो ही हैं कि मतलब कि काफ़ी रियलिस्टिक हैं। शुरू शुरू में मुझे था कि शायद एक आधा टेस्ट मैच इस दफ़ा में भी जीत जाएं, लेकिन फिर नसीम शाह की इंजरी हो गई, फिर आहिस्ता आहिस्ता मैं आगे शायद एक आधा ड्रॉ हो जाए, लेकिन फिर वो हालात अब ऐसे हो गए हैं कि अब मुझे उम्मीद है कि हार तो जाएंगे हम तीनों, लेकिन लास्ट ईयर काफ़ी ज़्यादा बुरा आ रहे थे, इस बार में भी उतना बुरा ना आ रहा है।
ओके, सो लाइक उसमें लाइक जब हम लास्ट टूर किया था हमने australia का ट्वेंटी नाइनटीन में, तो अब भी जो एक इशू था कि हमारी टीम काफ़ी इनएक्सपीरियंस थी कि आमिर और वहाब रियाज ने इनकार कर दिया था कि हम वर्कलोड हमारा बहुत ज़्यादा है तो हम नहीं खेल पाएंगे। सो इसलिए हम आ, हमें डेब्यूटेंट्स को लेके जाना पड़ा था। नसीम शाह ने डेब्यू किया था, मूसा ने डेब्यू किया था। इस दफ़ा भी हमें फिर साल छः महीने तक या आठ महीने पहले तक यही एक्सपेक्टेशन थी कि pakistan के पास इस दफ़ा शायद जब pakistan australia का टूर करे तो बहुत अच्छा बॉलिंग अटैक होगा, उसमें नसीम है, शाहीन है, एहसानुल्लाह भी फिट थे तब, तो वो था कि बड़ा एक अमेजिंग प्रॉस्पेक्ट होगा कि वो जब तीनों पेसर्स खेलेंगे australia में तो वो किसी भी साइड को तंग कर सकते हैं। बट लेकिन अब हम जब on the eve of the test series की शुरू होने पे है तो वही कनंड्रम है कि pakistan को डेब्यूटेंट्स ही खिलाने पड़ रहे हैं पहले टेस्ट में, तो इसको कैसे देखते हैं आप?
नहीं, मेरा ख्याल है ज़्यादातर बात फिर उसी पे आई थी कि वो फास्ट बॉलर्स की एक तरह से मिसमैनेजमेंट हमारे वहाँ बहुत होती है। आमिर और वहाब के टाइम में भी वर्कलोड का मसला था उनका, आमिर का भी जिस तरह सारा कम बैक हुआ, पाँच साल बाद उसको तीनों फॉर्मेट में डाल दिया गया। तो आई थिंक अभी भी वही है कि नसीम शाह को हम ओवर प्ले कर गए, जबकि मैं पता था कि इस साल एशिया कप है, वर्ल्ड कप है, australia की Test Series है। तो आई थिंक मसला एंड पे वही आया था कि फास्ट बॉलर्स को मैनेज करने की ज़रूरत है। मे बी शायद इसलिए भी क्योंकि हमारे पास इतनी डेप्थ नहीं है फास्ट बॉलिंग में मे बी, तो इस वजह से तो हम काफ़ी लाइक इंजर्ड हो जाते हैं हमारे फास्ट बॉलर्स। तो आई थिंक फास्ट बॉलिंग इस टाइम फिर भी थोड़ी आई गेस दो हज़ार उन्नीस से थोड़ी बेहतर कर, कंसिडर करूँगा मैं इसको।
इवन दो के शाहीन का ये दूसरा टूर है दो हज़ार उन्नीस के बाद, बाकी किसी ने भी australia में टेस्ट मैचेस नहीं खेले हुए ऐसे हमारी बॉलिंग लाइनअप में। तो आई थिंक अभी भी काफ़ी इनएक्सपीरियंस है, लेकिन यही हमारा बेस्ट अटैक है फ़िलहाल।
हम्म। सो और उसमें एक और ये भी मुझे लगता है कि इवन अगर हमारे अच्छे बॉलर्स भी हों australia में तो उनके साथ जो एक थोड़ा इशू रहा है कि वहाँ पे हम थोड़े ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं ये समझ के कि australia में खेल रहे हैं तो वहाँ पे बाउंसी विकेट होगी तो हम शॉर्ट बॉल कराएंगे तो उससे शायद वो हमें एक्स्ट्रा बाउंस की वजह से विकेट मिल जाएगी, या अगर ज़्यादा ग्रीन है विकेट तो वहाँ पे कोई नेचुरली लिखा हुआ है कि हमें स्विंग मिलेगी। ये बहुत डिपेंड करता है कि आपको अगर कंडीशन अच्छे मिल भी रहे हैं तो आप उन कंडीशंस को प्रॉपरली यूटिलाइज़ अगर नहीं करेंगे जब तक तो आप वो उनको नहीं कर सकेंगे। जिस तरह न्यूजीलैंड में pakistan ने 2020 में कुछ टेस्ट मैच, दो टेस्ट मैचेस की जो सीरीज़ खेली थी उसमें ग्रीन टॉप्स पे pakistan ने बॉलिंग की थी, बट pakistan वो एक या दो विकेटों से ज़्यादा नहीं ले सका था और at the end of the day New Zealand ने वही 300 रन्स बना दिए थे, साढ़े तीन सौ रन्स बना दिए थे और वो टेस्ट मैच आप पहले दिन ही बिल्कुल बाहर हो गए थे।
जी जी। जी।
तो इन कंडीशन में मेरा ये ख्याल है कि एक थोड़ा इशू ये भी है हमारे साथ कि हम जो कंडीशंस हैं उनको भी सही तरह यूटिलाइज़ हमें नहीं करना आता या उनको मैक्सिमाइज़ नहीं कर पाते अपने एडवांटेज में।
आई थिंक ऐसा कह सकते हैं है कि हम ज़रा एक तरह से ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं। हमने देखा जिस तरह लास्ट दो टूर से इंडिया जा रहा है, इंडिया का भी शुरू में पहले यही था कि सब कॉन्टिनेंट की टीम थी, australia के कंडीशन से एक्लेमेटाइज नहीं होती हो सकते थे वो इतनी जल्दी। तो आई थिंक उनके लाइक अब recent crop of fast bowler जो है, जिस तरह सिराज, उमेश यादव की एक अच्छी वो हार्ड लेंथ वाले करते थे बॉलिंग, और वो लाइक हल्का सा बैक ऑफ द लेंथ करके और वो लाइक टॉप ऑफ ऑफ वाली लाइन लेंथ करते थे। तो आई थिंक वो ज़रा ज़्यादा उस पर थे, जबकि हमारे फास्ट बॉलर जो है वो अभी भी वो लाइक वो बाउंस के ज़्यादा वो होते हैं इनके, जिस तरह वो शॉर्ट बॉल से डराने का। लेकिन लेकिन हमें ये भी कंसिडर करना चाहिए कि अगर ऑस्ट्रेलियंस की वो कंडीशन है तो उनको उस कंडीशन में खेलना भी बिल्कुल आता ही होगा।
बिल्कुल। सो, अब यानी जो टेस्ट टूर से पहले भी pakistan cricket में आपको पता है काफ़ी यानी हलचल मची रही है।
जी।
वर्ल्ड कप के बाद भी एक नया पिंडोरा बॉक्स वर्ल्ड कप के दौरान भी चल रहा था सारा, जो पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी के मसले थे।
हाँ जी।
फिर बाबर ने रिज़ाइन कर दिया, टेस्ट कैप्टनसी भी चेंज हो गई, तो अब यानी शान मसूद को टेस्ट कैप्टन बनाया है। शान का पहला test tour as a captain भी australia का है। एक तो थोड़ा ये बताएं कि what are your thoughts on के शान को टेस्ट कैप्टन बनाना कैसा डिसीजन था एक, दूसरा फिर कि डू यू थिंक के शान जितना ये बड़ा चैलेंज है, क्या शान हैज़ द एबिलिटी या capacity to live up to this challenge?
आई थिंक शान को बनाने वाला लाइक इस चॉइस बेसिकली शान ही थी सेकंड चॉइस या फिर रिजवान हो सकती थी एक चॉइस क्योंकि रिजवान test का वाइस कैप्टन था उस वक्त। लेकिन I guess उन्हें शान को बनाने का कुछ कुछ थॉट प्रोसेस होगा उसके पीछे I guess क्योंकि वो यॉर्कशायर की कैप्टनसी भी कर रहा था रिसेंटली तो I think ये देख के उन्होंने बनाया होगा कि उसका रेड बॉल में काफ़ी रिसेंट एक कैप्टनसी एक्सपीरियंस है रिजवान का, जबकि आई थिंक लास्ट वो जो न्यूजीलैंड टूर है उसी में उसने कैप्टन किया हुआ है। फ़र्स्ट क्लास भी उतनी वो रेगुलरली खेलते नहीं टीम के साथ होने की वजह से। तो आई थिंक शान ही एक ऑप्शन हो सकती थी रिजवान भी और शान में लाइक बेसिकली जो लाइक वो एक पर्सनल होता है बंदे का कि जो उसने लाइक उनको बेहतर लगे। बाकी आई थिंक शान एक बेहतर कैप्टन हो अच्छा कैप्टन है, लेकिन सुना उसके बारे में यही है कि वो काफ़ी अच्छा कैप्टन है। Even though I don't think Yorkshire की कोई ख़ास इतनी अच्छी परफॉर्मेंस थी काउंटी चैम्प लाइक काफ़ी नीचे थे हम्म।
डिवीजन टू में भी वो काफ़ी नीचे ही रहे, नीचे थे।
तो आई थिंक कि वो एक तो है लेकिन I don't think कि शान ने सारे मैचेस खेले भी थे उधर।
हम्म लाइक मेरे ख्याल से like cricketing sense wise Shan का एक अच्छा दिमाग है लाइक क्रिकेटिंग वाइज वो टैक्टिक्स और उनको उसको उसको समझ बूझ है बट ऑब्वियसली लाइक अब वो उसको पाकिस्तानी टीम में उसको कैसे ट्रांसलेट करता है it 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 is a good thing but एक थोड़ी वो मुझे लगता है उसकी जो कैप्टनसी को कैप्टन बनाने के पीछे जो रीज़न थी वो ये भी थी कि जो हमारी सिलेक्शन कमेटी है या जो हमारा थिंक टैंक है उसमें थोड़ी बहुत ये थिंकिंग है कि शान इज़ एक्चुअली जिस तरह की हमने वो pakistan वे और वो वाली बातचीत की थी तो if there is actually one guy जो कि मॉडर्न test cricket खेल भी सकता है और अपनी टीम को खिला भी सकता है वो शान है।
हम्म। बिल्कुल। hmm.
तो I think इस वजह से शान को थोड़ा मेरे ख्याल से चांस मिला कैप्टनसी पे अहेड ऑफ रिजवान। और एक और चीज़ मेरे ख्याल से ये भी है कि what one thing हमें पता है कि कम अज़ कम शान की कैप्टनसी में हमें रिजिडिटी नहीं नज़र आएगी, कुछ हमें at least out of the box thinking, कोई डिफरेंट टैक्टिक्स कोई आप कोशिश कर रहे होंगे कि अगर आपको विकेट नहीं मिल रही, एक सेशन में रन ज़्यादा हो रहे हैं, तो आप कोई डिफरेंट चीज़ करने की कोशिश करें बजाय इसके कि वही जो एक लटा रटाया प्लान है जो कि बाबर के साथ अक्सर कंप्लेंट होती थी कि बाबर जब तक तो टीम अच्छा कर रही है तो he is well on top, but जहाँ पे थोड़ा वो एडवर्स सिचुएशन आती थी वहाँ पे उसके वो बिल्कुल जो डिसीजन मेकिंग स्किल्स हैं वो आउट उस पर हो या प्लान जो एक ए है उसके अलावा प्लान नहीं होता था उसके पास।
बिल्कुल। कोई इनोवेशन ज़रा ना आएगी बिल्कुल। हम्म। वो उसी पे था बिल्कुल। हम्म। हम्म बिल्कुल।
तो दैट्स वाई आई थिंक कि शान एटलीस्ट इस लिहाज से तो हमें थोड़ा वो लगेगा कि tactic wise he is very sound.
आई थिंक कह सकते हैं प्लस वो जो आपने बात की कि मॉडर्न वाली शान I think like Pakistan में ही शुरू हुआ था श्रीलंका वाली सीरीज़ में शान उससे पहले से ये कर रहा है कि शान आई थिंक जब कम बैक किया उसने तो इस टाइम पे वो काफ़ी लाइक वो एक अटैकिंग cricket खेल रहा था।
Yes
इवन तो लाइक मुझे वो कोई ख़ास पर्सनली उसकी पसंद नहीं थी एक लेकिन वो खेल रहा था at least he had a mindset behind it और लाइक वो कायद ट्रॉफी और काउंटी में उसका माइंड सेट सक्सेसफुल भी रहा था।
yes
तो आई थिंक कि उसके एक वो था एक थॉट प्रोसेस था उसने और वो उसको फॉलो कर रहा था जो कि आई थिंक अब वो बाकी टीम को भी वो लाइक करा सकता है उस बात पे ज़रा।
hmm
तो एक चेंज और उसके अलावा इनोवेशन भी आई थिंक क्योंकि शान का करियर खुद उसी तरह का रहा है उसको I think like test cricket का डेब्यू उसको ट्वेंटी थर्टीन में हुआ था।
hmm yes
दस साल हो गए लेकिन उसने ज़्यादा कोई टेस्ट मैचेस खेले नहीं हैं।
पच्चीस टेस्ट मैचेस खेले।
पच्चीस टेस्ट मैचेस खेले हैं तो वो ऑन एंड ऑफ वो ड्रॉप होता है फिर वो नया कुछ करता है फिर वो वापस आता है। तो आई थिंक वो इनोवेशन वाला उसके अंदर वैसे भी है काफ़ी।
बिल्कुल। और यही है कि उसने अपनी गेम को भी जैसे इवॉल्व किया है लाइक एक वो बहुत लिमिटेड प्लेयर होता था एक टाइम पे शुरू में तो स्पेशली लाइक 2016 17 तक वो बहुत लिमिटेड प्लेयर था और बिल्कुल एक ही तरह से आउट भी होता रहता था बट ओवर द ईयर्स ये सॉर्ट ऑफ जो है वो रीडिस्कवर्ड इस गेम और उसको चेंज किया है। तो it will be very interesting to see के how Shan fares in the tour like जो टूर मैच था उसमें तो डबल हंड्रेड भी की है बट लाइक वो पिच के बारे में जिस तरह हफीज़ ने कहा कि इस तरह की पिच हमने इतनी डल पिच जो है australia में पहले कभी नहीं देखी तो वो एक जब पर्थ या वहाँ की विकेट जिसमें बाउंस होगा तो उस पर करना will be a different thing but definitely something to look forward to.
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
So अब हम अगर दोनों टीम्स पे आ जाते हैं, हम pakistan पे पहले आ जाते हैं, pakistan की बैटिंग तो मेरे ख्याल से इज़ वन एरिया जिसे हमने इंट्रो में भी बात की कि बैटिंग ने तो पिछले कुछ टूर्स पे australia में अच्छा किया है।
जी। बिल्कुल।
2016 का टूर हो उस पर भी हमने डिसेंट स्कोर किए थे।
हम्म।
ब्रिस्बेन में हमने ऑलमोस्ट 490 चेज़ कर लिया था, एमसीजी में हमने साढ़े चार सौ स्कोर किया था, सिडनी में भी हमने लाइक तीन सौ साढ़े तीन सौ क्रॉस किया ही था।
हम्म।
तो यानी ये था कि हम रिस्पेक्टेबल स्कोर, शायद विनिंग स्कोर नहीं बट रिस्पेक्टेबल स्कोर पुट करे थे। 2019 में भी बहुत कोई नहीं था बट हमने डिसेंट बैटिंग थी।
हम्म।
तो बैटिंग तो हम हमें australia में लगता है कि कुछ ना कुछ करनी आ गई है, लेकिन जो बॉलिंग है मेरे ख्याल से वो बहुत बड़ा कंसर्न है बिकॉज आफ्टर जिस सिडनी test जो 2010 में था उसमें हमने आखिरी दफ़ा australia में 20 आउट किए हैं। उसके बाद से लेके अब तक हमने जितने भी टेस्ट मैच खेले australia में हम उनके 20 खिलाड़ी नहीं आउट कर सके।
बिल्कुल।
So like which is 13 years since you have taken 20 wickets in Australia.
हम्म।
तो उसमें फिर बॉलिंग अटैक में भी like Shaheen is there but उसके अलावा खुर्रम शहजाद इनएक्सपीरियंस्ड है, आमिर जमाल इनएक्सपीरियंस्ड हैं, तो इस सब को कैसे देख रहे हैं कि क्या pakistan टीम की कॉम्पोजिशन और उस पर आपके थॉट्स हैं?
आई थिंक पहले बैटिंग की अगर बात करें तो उसमें मिडल ऑर्डर हमारा है like Saud Shakeel, Sarfaraz Ahmed and Salman Ali Agha. तो like high quality pace attack के अगेंस्ट मुझे थोड़ा है कि ये फाइव सिक्स सेवन थोड़े से हैं कि वो ज़्यादातर इनका लाइक नॉन इसलिए कि वो स्पिन को अच्छा खेलते हैं और स्पिन पर ज़रा जल्दी रन करते हैं। और australia ने आई थिंक खाली नेथन लियोन ही उनका स्पिनर है, तो एक होगा, प्लस पर्थ में ज़रा ज़्यादा वो बैक फुट वाली गेम भी होती है। तो उसके अलावा आई थिंक बॉलिंग में भी ये कि हमने एक तो दो डेब्यूज़ करा दिए हैं, उसमें भी I have hope from Khurram Shahzad कि वो अच्छा करेगा, लेकिन आमिर जमाल का भी वही मसला है कि वो काफ़ी वेवर्ड है, तो उसकी लाइक वो मुझे है कि वो अभी भी वो लाइक वो उसमें जगह कोई जो अभी हम बात करते हैं कि शॉर्ट बॉल से आउट करने का, बाउंस आउट करने का, तो आई थिंक वो काफ़ी लाइक वो पेस पे वो काफ़ी डिपेंडेंट है और उसकी लेंथ लाइन लेंथ काफ़ी जो है वो वेवर्ड है, तो आई थिंक ये मसला हो सकता है।
हम्म। हम्म। और लाइक जो मिडल ऑर्डर की भी जो आपने बात की, लाइक मुझे वो थोड़ा लाइक सऊद या आगा से तो फिर भी शायद उम्मीद हो कि वो they will find a way, because एक तो पहला टूर है उनका और आई नो कि they are not sort of players जो हु आर नोन कि उनकी टेक्निक फास्ट बॉलिंग अगेंस्ट बहुत अच्छी होगी, but I still think like Agha में तो वो प्रॉपर जीन्स है, वो ग्रिटीनेस वाले के वो किसी ना किसी तरीके से फिफ्टी कर लेगा, सिक्सटी कर लेगा। इसी तरह सऊद का भी है कि he can whenever he needs वो he can stick in, but Sarfaraz पे तो मुझे बहुत सीरियस डाउट्स हैं कि स्पेशली ऑन बाउंसी विकेट्स उसका वो जो वो क्राउच करता है नीचे ज़मीन पे, उस उसके साथ तो वो बाउंस को खेलना इज़ वेरी डिफ़िकल्ट।
हम्म। हम्म, वो
लाइक वो तो आप हर बॉल स्लिप में एज करेंगे या कीपर के पास, तो ये और ये इसकी मुझे नहीं समझ आ रही कि like why are Pakistan think tank और team management so hell bent on playing Sarfaraz over Rizwan.
इसकी वो तो यही रीजनिंग देते हैं कि उसने कायद ट्रॉफी में रन स्कोर किए हैं, लेकिन अब गद्दाफी स्टेडियम में उसकी ज़्यादातर परफॉर्मेंस और वहाँ की और पर्थ की कंडीशन लाइक बिल्कुल ही एक ऑपोजिट है।
बिल्कुल।
तो आई थिंक रिजवान काफ़ी बेहतर चल रहा है। रिजवान की लास्ट टूर में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी, फिफ्टी थी एक और उसके अलावा फोर्टी समथिंग की एवरेज थी उसकी। तो आई थिंक कि बेहतर ये था कि हम रिजवान को जाते, लेकिन वही आया था कि सरफराज ने लाइक कुछ गलत किया नहीं था एसेंशली टेस्ट टीम से ड्रॉप होने में। लास्ट में वो कंकशन की वजह से आउट हुआ था, उससे पहले भी उसकी परफॉर्मेंस ठीक है, न्यूजीलैंड वाले में काफ़ी अच्छी थी, श्रीलंका वाले में भी डिसेंट लाइक स्टार्ट्स थे उसके, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कोई बड़ी नहीं खेली थी उसने पहले टेस्ट मैच में। तो आई थिंक एक तो ये बात है कि वो उन्होंने कहा कि लाइक सरफराज ने लाइक कोई ऐसा गलत किया नहीं कि उसको हम ड्रॉप करें।
test में भी अच्छी परफॉर्मेंस, फर्स्ट क्लास में भी अच्छी performance. Same goes for Saud Shakeel. I think वो बात सही है, आगे को तरीका निकाल लेंगे, वो लाइक यंग है, इनोवेटिव है ज़रा, लेकिन वही आया था कि सऊद का भी इसी वजह से उनको लाइक वो होंगे थोड़े स्केप्टिकल उसको ड्रॉप करने के लिए, like he is coming off a two hundred ना, तो इस वजह से भी।
हम्म हम्म।
बाकी आई थिंक चॉइसेस वैसे यही थी कि लाइक फाइव सिक्स सेवन में आप ये खिला सकते थे, या आगा का था कि सऊद आगा में से मे बी एक खेले, लेकिन फिर वो अबरार की इंजरी के बाद आई थिंक यही बनता था।
यस, बट लाइक जो मुझे सरफराज की लाइक बैटिंग पे तो आई ऑल्सो थिंक कि लाइक सरफराज स्कोर्स वो वियर्ड शॉट्स खेलता है, वो कोई डिफरेंट किस्म की वो वियर्ड एंगल्स पे स्कोर करता है रन्स, तो वो रन हो जाए। बट ज़्यादा मुझे फ़िक्र उसकी विकेट कीपिंग की है, जो कि which has been the reason के why Rizwan basically overtook Sarfaraz, के जो विकेट कीपिंग स्किल्स रिजवान के हैं वो बहुत अच्छे हैं, जो फिटनेस लेवल्स रिजवान के हैं वो शायद सरफराज के नहीं हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो अगर आप जो रिजवान के फिटनेस लेवल्स हैं अगर उनके साथ उनको आज सरफराज को कंपेयर करें तो लाइक वो australia में लाइक एक ऐसी जगह जहाँ पे आपने मैच ही नहीं जीता या ड्रॉ ही नहीं किया, वहाँ पे एक भी कैच अगर आप छोड़ दें या एक भी चांस आप मिस कर दें तो you are basically giving away the whole match to the opposition.
बिल्कुल।
क्योंकि आपका वो लाइक अगर हम वो 2016 वाले टूर की भी जिक्र करें तो पहला test था, डे वन था, डिनर ब्रेक से पहले मुझे आज भी याद है Australia were like 150 for 3 और स्मिथ का कैच ड्रॉप किया था सरफराज ने अजहर अली की बॉलिंग पे, and they could have been 150 for 4 even going into that break. और एंड पे Smith scored like 120 something runs, और जो डिफरेंस ऑफ मार्जिन था एंड पे pakistan और australia का वो लाइक 39 40 रन्स का था। तो लाइक इतने क्लोज मार्जिन होते हैं, तो अगर एक भी कैच आप ड्रॉप कर दें तो it can be so costly.
बिल्कुल।
So मुझे तो सरफराज की उस पर ज़्यादा कंसर्न है कि वो विकेट कीपिंग सही कर सकेगा या नहीं।
आई थिंक वो जो आपने बात की ना कि लाइक कीपिंग से भी हम लाइक test मैच हार सकते हैं, वही बात आती है कि हम एक हारे भी हुए हैं बेसिकली सिडनी 2010 में कीपिंग वैसे हम test मैच हारे हुए हैं।
Yes.
उसके अलावा वही बात आ जाती है कि लाइक हमारी बॉलिंग काफ़ी इनएक्सपीरियंस्ड है, मुझे कोई ख़ास लाइक उम्मीद नहीं है कि हम नई बॉल लेने से पहले हम एक भी इनिंग में उनको आउट कर सकें। तो अगर एक बैट्समैन ने जो कि like thirty six thirty seven years old है, वो हंड्रेड ओवर्स रेगुलरली कीपिंग करना, उसके फिटनेस का भी एक लाइक होगा कि देखते हैं मुश्किल सी बात है, करना सकता है वो नहीं कर सकता। और प्लस वो जो बात है कि वो एशिया में खेला है, बैटिंग उस वजह से उसकी लाइक बेहतर है कमबैक के बाद, लेकिन कीपिंग उसकी लाइक वहाँ पे भी कोई इतनी अच्छी नहीं है। श्रीलंका में भी आई थिंक एक आधा चांस उसने मिस किए थे, होम सीरीज में भी तो लाइक एक तरह से आप कह लें उन्हें रन्स और बैलेंस।
Even even in the New Zealand series जिसमें उनको मैन ऑफ द सीरीज मिला था, उसमें भी उन्होंने केन विलियमसन और निकल्स और इन सब के स्टंपिंग्स भी मिस की थी कैचेस भी ड्रॉप किए थे रिव्यू की थी।
हम्म, जी। रिव्यूज़ की अपील भी नहीं की थी एक।
तो लाइक वो these are very big question marks over his wicket keeping ability but खैर अब we can not do anything के ही इज़ तो अब तो फ़र्स्ट test में तो सरफराज ही खेलेंगे तो we can't do anything about it now let's come to the top order of जो pakistan की है लाइक उसमें kind of settled like Babar at four Shan at three Abdullah Shafique as one of the openers Imam पे क्वेश्चन मार्क्स हैं लाइक इमाम एक का कहते हैं कि होम ट्रैक बुली कि होम पे तो बहुत रन्स करता है बट अवे जब आते हैं तो वहाँ पे भी वो एक आध फिफ्टी तो हो जाती है बट वो जो कंसिस्टेंसी चाहिए आपको या अपने ओपनर से बड़े रन्स चाहिए ऑन अवे टूर्स वो नहीं आपको नज़र आते और स्पेशली लाइक इमाम को अब काफ़ी साल हो गए हैं तो उस पर like because there is a very strong case of playing Saim over Imam.
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। लेकिन साइम का मुझे है कि लाइक आप उस बेचारे के साथ भी एक तरह से ज़्यादती है कि आप उसको फर्स्ट test टूर australia में करा दें against Starc Cummins and Hazlewood in Perth.
Hmm
तो I think ये भी है, लेकिन इमाम की बात आने सही है कि इमाम पे डाउट्स हैं कि वो लाइक शॉर्ट बॉल पे काफ़ी वल्नरेबल है। लाइक मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि हम अगर हुरैरा को लेके जाते तो हम उसको चांस दे सकते थे, क्योंकि वो टीम के साथ रहा भी है कुछ अरसा, उसकी लाइक दो से तीन डोमेस्टिक परफॉर्मेंस साल की परफॉर्मेंसेज है।
hmm
तो I think Saim ने इस साल लाइक पूरी कायद ट्रॉफी भी नहीं खेली थी, तो तीन से चार मैचेस खेले थे उसने। तो I think कि दो साल के कंसिस्टेंट परफॉर्मर के ऊपर आप तीन से चार मैचेस के परफॉर्मर को प्रेफर नहीं कर सकते, जो कि टीम के साथ रहे हुरैरा और लाइक काफ़ी कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर चुका है। इवन तो उसकी टेक्निक का कुछ कहते हैं कि लाइक हाई पेस का वो इसने लाइक इतनी फेस नहीं की, क्योंकि कायद ट्रॉफी का लाइक वो स्टैंडर्ड नहीं है इंटरनेशनल cricket और सच वो स्कैन वो जो शेड्यूलिंग का मसला होता है इस वजह से। तो I think इस वजह से हुरैरा का थोड़ा सा इनएक्सपीरियंस में भी होता, लेकिन एटलीस्ट वो टीम के कुछ देर साथ रहा है काफ़ी, तो बे, भी बेहतर चॉइस होती है साइम से।
हम्म और लाइक ये तो जब स्क्वाड अनाउंस हुआ था it was one of the question जो मेरे दिमाग में भी था और आपने वो अच्छा पॉइंट आउट किया कि Huraira should have been in the squad at least बेशक प्लेइंग इलेवन में ना खेले but he should have been in the squad वो श्रीलंका टूर पे भी गया था उसने परफॉर्म भी किया है पिछले दो तीन साल से रन्स कर रहा है डोमेस्टिक में।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
और हाई पेस की जहाँ तक बात है तो जब तक वो test ही नहीं होगा तो उसकी गेम भी डेवलप नहीं होगी तो ये तो खुद से ही सपोज कर लेना कि जी आप हाई पेस को नहीं खेल पाएंगे which is very unfair to him.
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये it's a good point that you mentioned about Huraira. और yes he should he should have been part of the Pakistan test squad. तो और अब जो बॉलिंग क्योंकि pakistan ने प्लेइंग इलेवन भी अनाउंस कर दिया है बॉलिंग में अब आमिर जमाल खुर्रम शहजाद डेब्यू करे हैं शाहीन और फ़हीम ये चार पेसर्स होंगे। Agha will provide as the spin bowling allrounder fifth bowler होंगे। तो इसमें लाइक काफ़ी लोग कह रहे हैं कि हसन अली को खिलाना चाहिए था या हम मीर हमज़ा को खिला सकते थे। तो लाइक मेरा पर्सनल ख्याल है कि लाइक हाँ आमिर जमाल का थोड़ा मसला है कि उसकी लाइन और लेंथ वेवर्ड होती है बट I do think कि australia में at least you need pace to trouble their bat batters क्योंकि वहाँ की विकेट्स आर ट्रू तो लाइक अगर आपने अगर बाउंस आउट भी करना है या कुछ करना है तो उसके लिए भी आपको एटलीस्ट पेस चाहिए which I think Aamir Jamal has more than Hasan Ali या Mir Hamza to even at least try to trouble the Australian bat batters.
I think लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि आमिर जमाल के पास पेस है लेकिन वो इनकन्सिस्टेंट बहुत ज़्यादा है। इवन कायद ट्रॉफी में भी वो बहुत इनकन्सिस्टेंट होता है। तो I think कि हसन अली से आपके पास एटलीस्ट कंट्रोल है, आप लाइक आगे से उसको कुछ आउट करने की कोशिश कर सकते हैं हसन अली के साथ।
Hmm hmm
बाउंस आउट मेरा भी नहीं, वैसे भी नहीं ख्याल कि कोई इतने लाइक कोई एक है कि हम कर सकते हैं इतना, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन काफ़ी लाइक अच्छे प्लेयर होते हैं शॉर्ट बॉल के।
hmm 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 hmm
तो I think Hasan Ali बेहतर चॉइस होता। Even I think maybe Wasim junior को भी हम ट्राई कर सकते थे, लेकिन उसका लाइक वही है कि वो स्लिंगी एक्शन में भी पर्थ पे उतना लाइक वो बाउंस कम होता कि ना हो।
hmm hmm hmm
लेकिन I think कि हसन अली बेहतर चॉइस था, आमिर जमाल से उसको खिला सकते थे यहाँ पे।
हम्म लाइक बट लाइक ये तो मेरा जो ख्याल है कि लाइक जो नई बॉल है अब वो शाहीन के साथ फ़हीम लेगा या खुर्रम लेगा because we can use Faheem with the new ball. Faheem का एक तो कंट्रोल भी अच्छा है नई बॉल के साथ, वो लाइन और लेंथ भी वो बड़ी nagging like he is actually one of those bowlers जो एक्चुअली लेंथ को हिट करता है pakistan की <laughs> टीम में।
हम्म।
तो हु वुड यू प्रेफर या व्हाट डू यू थिंक के खुर्रम को नई बॉल लेनी चाहिए शाहीन के साथ या फ़हीम को?
आई थिंक खुर्रम को लेनी चाहिए क्योंकि खुर्रम एक तो लाइक मोर अटैकिंग ऑप्शन है, विकेट टेकिंग, और आई थिंक रिसेंटली जो कायद ट्रॉफी थी उसमें भी खुर्रम ने ज़्यादातर न्यू बॉल से बॉलिंग की थी और लाइक काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी उसकी न्यू बॉल से, सीज़न का टॉप विकेट टेकर भी था। तो I think बेहतर ऑप्शन ये है कि शाहीन और खुर्रम शहजाद से कराई जाए। उसने एक दो लाइक खुर्रम शहजाद ने प्रैक्टिस में भी डिसेंट बॉलिंग की थी, एक कंट्रोल के साथ की थी, एक दो अच्छी बॉल्स पर आउट भी किए थे उसने। तो I think Khurram Shahzad बेहतर बेहतर ऑप्शन है।
ओके ओके और अब हम और थोड़ा australia पे भी आ जाते हैं। australia की टीम लाइक उनकी बॉलिंग तो बहुत सेटल्ड है, लाइक स्टार्क, कमिंस, हेजलवुड, लाइक पिछले 10-12 साल से वही australia में जितने टेस्ट मैच हुए हैं वही सिवाय कुछ एक दो मैचेस के वही खेले हैं और इकट्ठे खेले हैं।
हम्म। जी।
और नेथन लायन भी he is almost closing on on 500 test wickets, तो उनका बॉलिंग अटैक तो बहुत सेटल्ड है और उस पर कोई ऐसा क्वेश्चन मार्क्स नहीं है।
हम्म।
उन्होंने एक मिचेल मार्श को प्रेफर किया है कैमरून ग्रीन के ऊपर। ये थोड़ी सरप्राइज कॉल थी फॉर मी कि because Cameron Green has been part of their test team but I think वो जो एशेज़ में एक दो इनिंग्स मार्श ने आके खेली हैं, उन्होंने, उसने एक्चुअली वो अपनी जो टेस्ट टीम में जगह है वो वापस ली है। स्पेशली जो उसने हेडिंगली में मेरे ख्याल से एक इनिंग्स खेली थी सेंचुरी की थी मार्क वुड के अगेंस्ट वो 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 बहुत अच्छी इनिंग्स थी।
हम्म सेंचुरी की थी I think. हम्म। बिल्कुल।
तो उसके बाद से I think Marsh has gotten preference over Green और बाकी उनकी like Smith is out of form terribly out of form like World Cup में भी हमने देखा कि स्मिथ को मैंने कभी इतना आउट ऑफ फॉर्म नहीं देखा।
हम्म। बिल्कुल।
लबुशेन वो चिमट जाता है और किसी न किसी तरह रन्स कर लेता है।
<laughs> हाँ जी।
बाकी और वो अब australia में खेल रहे हैं तो एनी ऑस्ट्रेलियन बैट्समैन आपको पता है pakistan के अगेंस्ट वो <laughs> इट्स गिवन के वो रन्स करेंगे।
ख़ास तौर पे लाइक वार्नर वार्नर का तो लाइक परफेक्ट फेयरवेल है ये इसका कि उसने लाइक एटलीस्ट 500 600 रन करके रिटायर होना है यहाँ से।
हाँ। यस
बाकी आई थिंक मिचेल मार्श वाली वही बात है कि आई थिंक एशेज़ की परफॉर्मेंस पे उसको लाइक उन्होंने ज़्यादा तरजीह दी है कैमरन ग्रीन के ऊपर, जबकि मुझे था कि मिचेल मार्श के थोड़ा कि वो test में पता नहीं कैसा खेलेगा, आई डोंट थिंक इतना अच्छा खेलेगा, लेकिन एशेज़ में आई थिंक उन्होंने काफ़ी लाइक अच्छा खेला, मार्क वुड के अगेंस्ट काफ़ी अच्छा खेला। तो आई थिंक ऑस्ट्रेलियन पिचेस पे भी वो होम पिचेस हैं तो वो कर बेहतर कर, कर लेगा, अच्छा कर लेगा। बाकी आई थिंक स्मिथ का भी वही है कि pakistan का इनएक्सपीरियंस बॉलिंग अटैक है, लेकिन अगर हम इन एक्सपीरियंस बॉलर भी हों फिर भी लाइक हम नोन है कि हम आउट ऑफ फॉर्म बैटर तो अक्सर फॉर्म में लेके आते हैं।
हम्म बिल्कुल।
तो आई थिंक स्मिथ का भी कोई पता नहीं फॉर्म आ जाए वापस।
यस एंड ख्वाजा ने तो आखिरी जो pakistan का टूर था उस पर प्रॉपर इंजॉय किया था, तो वो भी he has a good record against us. और वो वार्नर वाली तो यही बात है कि हम वो वो तो रन्स करता ही करता है, हम कुछ कैचेस भी छोड़ देते हैं जो आते हैं, और वही वही लाइक होता है कि आप जब सुबह उठते हैं तो बाय दैट टाइम एक या दो catches even before you watched it, तो वो दो तीन दो तीन कैचेस जो हैं वो छूटे होते हैं। सो, अब हम coming closing end of the show, तो उस पर अब यही है कि what are what is your prediction for the series के क्या स्कोर लाइन होगी? थ्री ज़ीरो होगी हम थ्री ज़ीरो australia, और तीनों इनिंग्स डिफीट या
थ्री जीरो ही होगी। हम्म हम्म। नहीं, आई थिंक एटलीस्ट एक तो इनिंग डिफीट नहीं होगी, इतनी मुझे उम्मीद है।
अच्छा ठीक है ठीक है। सो आई गो विद थोड़ा अब लिटिल बोल्ड प्रिडिक्शन। मेरे ख्याल से इस दफ़ा pakistan एक test मैच australia में जीत जाएगा, फ्रॉम व्हाट आई जो फील आ रही है। बट वो वही है कि वो सिर्फ अपने आप दिल को खुश रखने के लिए आप बाहर के मैच देखने का कि शायद इस दफ़ा एक मैच तो जीत जाएंगे, तो इसलिए मुझे मैच देखना चाहिए।
एक कोई बहाना होना चाहिए। हाँ बिल्कुल।
तो बाकी ये था हमारा आज की Tapiyay की episode में pakistan vs australia test series का preview. उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। कमेंट्स में अपने कमेंट्स करके हमें अपना फीडबैक दें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हमारे शो को देखते रहिए। अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।